हाई गाइस वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल अन्नु जेकेटी मैं आप सभी का स्वागत है हम जा रहे हैं आज रामरूज का सब्जी बनाने आप लोग को दिखाते हैं रामरूज का सब्जी कैसे बनाते हैं इसमें 2800 करीब बैसन लिए हैं उसके घर इसमें थोड़ा स तरकी चिपके ना खुड़ा सा तेल लें के इसको 1 लिए है हैased मैं फय्टी जैसा हम इसको देव इंड़ होग्या दूसर्ड वी डालेगे पानी में हम डाल दियाए अब दूसरा डालने जा रहे हSi दोनो हम डाल दिया इसमें त्होरा तरसमें ढाल टाले क्ट कि छिफ केotz ना अब इसको 2 हैं चाहिए कि इसको निकाल के बाहर दिखाते हैं है देख सकते हैं आप लोग कितना अच्छा ना पाल ले तएंड देख सकते हैं कुछी संद विस्टे ze भूजाना भी नहीं चाहिए कि काड़ा हो जाएगा टाइट लगने लगेगा उसलिए थोड़ा कम ही भूजेंगे हम दिखाते हैं आप लोग को भूनने के बाद देख सकते हैं मेरा रामरोच अच्छा से भून चुका है अब इसको बाहर निकाल लेते हैं ज्यादा काड़ा टाइट नहीं करेंगी खाने में अच्छा नहीं लगेगा दिखाते हैं बाहर निकाल के बाहर निकाल के धाली में रख लिए हैं काही में तिल ग्रम दो बड़ा चमच दे दिया हैं आप लोग देख सकते हैं अब इसमें जीरा डालेंगे एक तेज पत्ता एक लाल मिर्च औ अब दो बर्साइज का प्याज है वे तो टमातर है नमक्य और अभर्साइट का ग्रम मसाला रहे हैं जीरा पाउडर है今 घूलडन ब्राउन हो गया है अब इसमय हम प्याज टालेंगे तो प्याज को ब्राउन थैका क्यों की ड्राउनल रून रहा है अब इसमें मम डालने मसाला में आदी, लसुन, मिर्ची का पिष्ट डाले हैं इसको थोड़ा भून लेते हैं उसके बाद जीरा और गोल्दी का गुंडी डालेंगे तो आसा नमक भी डाल गें अब नमक भी हम डाल लिए इसको अच्छे से मीख करके एक दो में तक भून लेते हैं तब हल्दी और जीरा और गोल्दी का गुंडी डालने जा रहा है दोनों हम डाल लिए आच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं उसके बाद आधा कप पानी दे के 2-3 मिनट तक धग देंगे तक मासाला मेरा अच्छा से सीच जाए आधा की रख करके पानी डाले इसको अच्छे से मिक्स करके 2- मेरा मेरा मासाला भी अच्छा से पक जाएगा उसके बाद दिखाते हैं आपको को 2-3 मिनट हो गया चारी मिनट देखते है इसको निकाल कि कैसे है four. मासाला पका या क्या नइं। देख सकते हैं आप लो प्ते सट गोड़ा है कितना अच्छ घल चाल बीघ आया है दिखाते है अब फड़े भी लाते फिला कि है के बाद वारामरुष टालेंगे हम दो से तीन मिनट हो गया मेरा घरम मासाला भी जैसे थुझेल आ और यहां वाराम की डालना जाल दिये हमिस में युदर यू जोया near you दो तीन मिनट ठख दग देख सकते हैं अच्छे से मेरा दामरूच मिल गया है मसाला में इसमें हाँ दो गिलास करीब पानी डाल के एक दो मिनटा उबाल आने तर इसको ठख देए पानी हम डाल दी इसको अब ढ़ाने चारे हम इसको पानी जा देते हैं इसके बाद आप लोको गी घर का एक चमच करें घी हम डाल दिया है कि कैस्टरण लो कर लगे ते देख सकते हैं आप लोग बहुत अच्छा बनके तयार हो गया दिखाते हैं आप लोग को नीचे उतार के दिखा रहे हैं आप लोग को रेसिप्ट अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सस्क्राइब करना ना भूले साथ में बेलकन को भी प्रेस कर दें आप लोग रेसिपी ट्राय ज़रूर करें